हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों को देखेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बता दें कि आज हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में 2022, 2020, 19, 18 और 2017, 2016 में ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न करा रहे हैं आपको वो पूरे किताब का एक निचोड़ है। हंड्रेड परसेंटेज जो प्रश्न करा रहे हैं फ्रेंड्स, वही प्रश्न आपकी बोर्ड के एग्जाम में आएगा। तो फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आप आसानी से सत्तर में सत्तर नंबर प्राप्त कर सके। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपका ये पहला सवाल है कि विद्युत मोटर का सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए तथा विद्युत मोटर में विभक्त वलय का क्या महत्व है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका प्रश्न है। और देखिए फ्रेंड्स, जब आप बोर्ड के एग्जाम में इसको हल करेंगे तो इसका पहले साफ और स्पष्ट रूप से चित्र बनाइएगा, ठीक है, फिर इसके बारे में लिखिएगा। ये हंड्रेड परसेंटेज विद्युत मोटर आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है, तो इस प्रश्न को आप एकदम रट के जाइए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले इसको चित्र को समझाते हैं आपको, फिर इसके बाद आपको बताएंगे कि इसको लिखना कैसे है कॉपी में, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे विद्युत मोटर होता है तो विद्युत मोटर के मुख्य चार भाग होते हैं। पहला होता है चुंबक, ठीक है, दूसरा होता है आर्मेचर, ठीक है, तीसरा नंबर होता है विभक्त और चौथा नंबर का होता है इसमें ब्रश, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जो चुंबक होता है कि इसमें आपका एक शक्तिशाली चुंबक होता है, ठीक है, जिसमें यन और यस दो ध्रुव होते हैं। इसमें एक आर्मेचर कॉपर के बने हुए कुंडली होता है जिसे हम आर्मेचर कहते हैं, और इस आर्मेचर को जो चुंबकीय क्षेत्र होता है उसके बीच में रखते हैं, ठीक है। और आर्मेचर के जो कुंडली होता है उसके एक कुंडली को मतलब कुंडली को ला के विभक्त वलय से ला के जोड़ देते हैं। अब विभक्त वलय में जो दो ब्रश होता है, इस ब्रश से क्या होता है कि विभक्त वलय आपस में जुड़े होते हैं, और ये जो ब्रश होता है, ब्रश जो होता है आपके सीधे आके बैटरी से जोड़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका कार्य क्या होता है कि जब हम आर्मेचर में क्या करते हैं, बैटरी के द्वारा हम इसमें बैटरी के द्वारा इसमें धारा प्रवाहित करते हैं, सप्लाई जब इसमें देते हैं तो इसमें धारा प्रवाहित होता है। धारा जब प्रवाहित होता है तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार इस कुंडली में जैसे डीसी जो होता है भुजा, इस डीसी भुजा पर ऊपर की ओर यानी कि इस तरह ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है, और इस पे एबी पर जो होता है भुजा एबी पर एक नीचे की ओर बल कार्य करता है। इस बल के कारण इसमें क्या होता है, एक बल युग्म लगता है, और बल युग्म के कारण ये क्या करता है कि इस आर्मेचर को, इस आर्मेचर को क्या करता है, वामावर्त दिशा में, वामावर्त दिशा में इसको घुमाता है। किस दिशा में घुमाता है फ्रेंड्स? वामावर्त दिशा में घूमने लगता है। जब ये वामावर्त दिशा में घूमता है तो इसमें चुंबकीय फ्लक्स क्या होते हैं? कटते हैं। जब इससे चुंबकीय फ्लक्स कटते हैं तो इसमें आपका एक बैक ईएमएफ ईबी उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। ईबी जब उत्पन्न होता है तो इससे लगा हुआ जो शाफ्ट होता है वो क्या करता है? घूमने लगता है और इसी बल युग्म के कारण ये आर्मेचर इसमें घूमता है और ये कार्य करने लगता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बात बताते हैं आपको कि इसको मोटर के बारे में याद रखिएगा कि ये विद्युत धारा, विद्युत को किसमें चेंज करता है? विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा, यानी विद्युत जो ऊर्जा होता है फ्रेंड्स किसमें चेंज करता है, इसको जरूर याद रखिएगा कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में चेंज करता है, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा में। और विद्युत मोटर, देखिए फ्रेंड्स जो मोटर होता है आपका जो कार्य करता है फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम पर कार्य करता है। ये भी बहुविकल्पी में पूछता रहता है किस नियम पे मोटर काम करता है, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ, ठीक है, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम पे कार्य करता है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स आपको बताते हैं कि आप बोर्ड के एग्जाम में कॉपी कैसे लिखेंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले आपका इसका सिद्धांत लिखना पड़ेगा। जितना बात बताएँ फ्रेंड्स वही इसका सिद्धांत होता है। देखिए पहले आपको पढ़ कर सब बताते हैं कि क्या लिखा गया है। जब किसी कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखकर, ठीक है, उसमें वैद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो उस पर एक बलयुग्म कार्य करता है जिसकी दिशा फ्लेमिंग के बाएँ हाथ, देखिए इसको याद रखिएगा ना, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ द्वारा निर्धारित की जाती है। यह बलयुग्म कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाता है। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको क्या समझाए हैं कि जब बैटरी के द्वारा आर्मेचर में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो इसमें एक बल युग्म लगता है। इस बल युग्म के कारण ही आर्मेचर क्या करता है, इसमें घूमने लगता है। और इसके जो घूमता है उसको कैसे ज्ञात करते हैं, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के द्वारा ज्ञात करते हैं। यही इसका क्या है, सिद्धांत है, ठीक है। देखिए अब रचना में जो आपको बताएँ कि विद्युत मोटर में चार मुख्य भाग होते हैं। अब कौन कौन सा होता है तो पहले बताए थे आप चुंबकीय क्षेत्र यानी फील्ड मैग्नेट या क्षेत्र चुंबक, ठीक है। अब क्षेत्र चुंबक में आपको बताएँ ये एक शक्तिशाली चुंबक है। अभी आपको बताएँ एक शक्तिशाली चुंबक है जिसमें दो ध्रुव यन और यस ध्रुव होते हैं, ठीक है। आर्मेचर जो होता है ये कापर का बना हुआ है, तांबे का बना हुआ अनेक फेरों वाली एक आयताकार कुंडली ए बी सी डी है। यह चुंबक के ध्रुव के बीच घूमती है। जैसे फ्रेंड्स लिखें इसी प्रकार यदि मोटर के बारे में आता है तो एग्जाम में इसी तरह लिखिएगा, आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे, एक नंबर भी नहीं कटेगा। और ये प्रश्न यदि मोटर का देता है तो आपका छः नंबर पक्का हो जाएगा। तो इस प्रश्न को आप अच्छे से पढ़ के जाइए। तो आर्मेचर के बारे में आपको इस प्रकार से लिखना है। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स विभक्त वाले जो है विभक्त वलय में क्या होता है कि अभी आपको बताएँ कि दो अर्धवृत्ताकार वलयों के रूप में होता है। आर्मेचर की कुंडली के सिरों इन अलग अलग वलय यल और यम से जुड़े होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको विभक्त वलय के बारे में क्या बताए हैं। विभक्त वलय यह है, इससे आर्मेचर की जो कुंडली है यल और यम से जुड़ा होता है। जिस प्रकार चित्र से यदि आप लिखेंगे बोर्ड के एग्जाम में तो आपकी एक नंबर भी नहीं कटेगा। क्या लिखेंगे विभक्त वलय के बारे में लिखेंगे कि आर्मेचर की कुंडली यल और यम से आपस में जुड़े होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फिर इसके बाद देखिए ब्रश है। अब ब्रश के बारे में भी फ्रेंड्स बताएँ हैं कि विभक्त वलय जो होता है यल और यम जो होता है कार्बन धातु के पत्तियों बी वन बी टू को स्पर्श करते हैं, जिन्हें ब्रश कहते हैं। इन ब्रशों का संबंध एक बैटरी से होता है। एक ब्रश विद्युत धारा को कुंडली में प्रवेश कराता है तथा दूसरे ब्रश से बाहर निकलती है। देखिए फ्रेंड्स, आपको दिखा दे चित्र ब्रश के बारे में। ब्रश के बारे में क्या बताएँ आपको, अभी बताए हैं कि जो ब्रश होता है ये कार्बन का बना होता है। किसका बना होता है? कार्बन का। इसको भी याद रखिएगा, ब्रश किससे बनता है? कार्बन से। और जो होता है ब्रश बी वन और बी टू जो होता है विभक्त वाले एल एम से जुड़े होते हैं तथा ये बैटरी से आके बी वन जो होता है प्लस से और बी टू होता है माइनस से जुड़े होते हैं। इसमें से एक जो कार्बन का ब्रश होता है एक से धारा इसमें प्रवेश करती है और इससे कुंडली से होते हुए फिर बी टू से धारा क्या होती है, वापस आती है। ठीक है, तो यही चीज़ इसमें लिखा गया है, जो लिखा गया है वही आपको लिखना है। अब देखिए कार्यविधि आपको स्टार्टिंग में ही समझा दिए हैं कि देखिए आपको पढ़ के समझाते हैं, जो बताएँ आपको वही कार्यविधि है। जब बैटरी से कुंडली में वैद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियमानुसार कुंडली के भुजा ए बी पर एक नीचे की ओर बल कार्य करता है तथा भुजा सी डी पर एक बल ऊपर की ओर कार्य करने लगता है। इन दोनों बलों से बने बल युग्म के कारण कुंडली वामावर्त दिशा में घूमने लगती है। कुंडली के साथ उसके सिरों पर लगे विभक्त वलय के भाग में घूमती है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए आपको क्या बताएँ, एक बार और चित्र दिखा के आपको बताते हैं। इस सवाल को जरूर याद रखिएगा। देखिए कार्यविधि में आपको लिखना है कि जब बैटरी के द्वारा आर्मेचर में हम क्या करते हैं, कुंडली में वैद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो कुंडली में एक देखिए सी डी भुजा पर, सी डी जो भुजा उस पर एक ऊपर की ओर बल कार्य करता है तथा ए बी भुजा पर एक नीचे बल कार्य करता है, जिससे इसमें फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियमानुसार इस पर एक बल युग्म कार्य करता है। इस बल युग्म के कारण जो आर्मेचर होता है, देखिए जो कुंडली होता है उसको आर्मेचर ही कहते हैं, तो आर्मेचर क्या करने लगता है, वामावर्त दिशा में घूमने लगता है। ठीक है, यही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है कि विभक्त वलय के भाग में घूमने लगता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे देखते हैं। फिर इसके साथ आप याद रखिएगा फ्रेंड्स इसका उपयोग, ठीक है, जैसे आपका उपयोग देखते हो घर में जो पंखा लगा है उसमें भी इसका उपयोग मोटर का करते हैं। फिर इसके अलावा आपका वॉशिंग मशीन हो गया, रेफ्रिजरेटर हुआ हो गया, आटा चक्की हुआ, इन सभी जगहों पे विद्युत मोटर का ही प्रयोग किया जाता है। चलिए देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये कार्यविधि में ही है कि परंतु बैटरी का धन ध्रुव सदैव बाएँ और ब्रश कुंडली से जुड़ा रहता है। अभी बताएँ कि बी वन किससे जुड़ा होता है, धन से ना, वही चीज़ है। और ऋण ध्रुव किससे जुड़ा होता है, दाएँ ब्रुश बी टू से जुड़ा होता है। देखिए यहाँ पे लिख लीजिए बी टू, बी टू से जुड़ा होता है, अतः कुंडली उसी दिशा में घूमने लगता है। ठीक है, वामावर्त दिशा में क्या करता है, घूमने लगता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तो इसका आप चित्र को देख के यदि आप याद करते हैं फ्रेंड्स तो आपको ये कभी भूलेगा नहीं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, इसका मेन पॉइंट इसको याद रखिएगा, ये आपके बहुविकल्पी में पूछता रहता है। क्या पूछेगा कि विद्युत मोटर जो होता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करता है, जो आपको प्रारंभ में ही बताए हैं। इसका उपयोग याद रखिएगा, इसका उपयोग पंखा में करते हैं, वॉशिंग मशीन में करते हैं, मिक्सर में करते हैं, रेफ्रिजरेटर में करते हैं, आटा पीसने वाली जो चक्की होती है उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स इस मोटर को ज़रूर आप याद रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम का सचित्र वर्णन करें। यह भी बोर्ड के एग्जाम में आता है, बहुत आता है फ्रेंड्स। देखिए इस सवाल को कैसे आप याद रखें, कैसे समझेंगे। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार देखिए फ्रेंड्स, आप ये बाएँ हाथ है ना, इस बाएँ हाथ को देखिए, ये आपका अंगूठा है, ये तर्जनी अंगुली है, मध्यमा अंगुली है। तो इसको आप इस प्रकार से फैलाइएगा कि ये तीनों एक दूसरे के क्या हो, तीनों लंबवत हो या नब्बे अंश के कोण पे हो। इसको आपको याद रखना है कि यह बल की दिशा को दिखाता है, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाता है, ये जो होता है आपकी धारा की दिशा में दिखाता है। देखिए आप इसको लिखेंगे कैसे, जैसे ही आपकी उंगली इसी को याद रखिए, लिखेंगे कि फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार अंगूठा, ठीक है, और तर्जनी उंगली या मध्यमा उंगली, ये तीनों एक दूसरे के क्या हो, लंबवत होना चाहिए। यदि तर्जनी अंगुली चुंब तर्जनी उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाता है, मध्यमा अंगुली धारा की दिशा को दिखाता है, तो अंगूठा आपके बल की गत बल को दिखाएगा। ठीक है, यही बोलना है। ठीक है, इसको याद रखिए बल, इसको याद रखिए बी और इसको याद रखिए आई। इस तरह याद रखेंगे तो आपको ये सवाल कभी भूलेगा नहीं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम। देखिए आपको जो बताएँ वही लिखा है यहाँ पे। देखिए ये आपका अंगूठा है जो बल को दिखाएगा, ये आपकी तर्जनी अंगुली है जो अंगूठा सटा हुआ है, ये किसको दिखाएगा, बी यानी चुंबकीय क्षेत्र को दिखाएगा, और मध्यमा अंगुली जो होता है धारा को दिखाता है। तो इस तरह आप बना दीजिएगा एग्जाम में यदि आता है तो। देखिए फ्रेंड्स जो आपको बताया है ना वही लिखा है। इस नियम के अनुसार बाएँ हाथ को इस प्रकार फैलाते हैं कि उसकी अंगूठा जो होता है, अंगूठा एवं उससे सटी हुई दोनों अंगुलियां परस्पर एक दूसरे के लंबवत हो। यदि तर्जनी अंगुली चुंबकीय क्षेत्र को क्षेत्र की दिशा को, मध्यमा अंगुली धारा की दिशा को व्यक्त करे, तब अंगूठा चालक में लगने वाले बल की दिशा को व्यक्त करता है। इसको एक दो बार ऐसे बनाएंगे फ्रेंड्स ना तो आपको याद हो जाएगा। देखिए क्या फिर से एक बार बता देते हैं। फ्लेमिंग के नियमानुसार बाएं हाथ को इस प्रकार फैलाते हैं कि अंगूठा और उससे सटी हुई दोनों अंगुलियां परस्पर एक दूसरे के लंबवत हो। यदि तर्जनी वाली अंगुली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, ठीक है, और ये मध्यमा अंगुली धारा की दिशा को दिखाता है तो अंगूठा चालक पर लगने वाले बल की दिशा को दिखाएगा। यही फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम है। इस फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम का जो प्रयोग होता है फ्रेंड्स, आप विद्युत मोटर में करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था आपके फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। फ्रेंड्स आपको ये समझ में आ गया होगा। एक दो बार वीडियो को देखिएगा ये और अपने उंगली बाएं हाथ को जिस प्रकार बताएं उसी प्रकार से आप इसको एक दो बार प्रैक्टिस कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। इतना रटने की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप याद रखिए कि अंगूठा किसको दिखाता है और तर्जनी वाली अंगुली किसको दिखाता है, मध्यमा अंगुली किसको दिखाता है। ये होता है धारा, ये होता है चुंबकीय क्षेत्र, ये होता है बल। आप सिर्फ इतना याद रखेंगे तो आप अपने से इस चीज़ को लिख सकते हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स चलिए आपको बताते हैं फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। आपका दूसरा है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ का सचित्र वर्णन कीजिए। आपको दाएं हाथ का नियम बताना है, ठीक है, और सचित्र वर्णन करना है। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे याद रखेंगे। आप दायां हाथ को इस प्रकार से फैलाइएगा जैसे बायां हाथ को फैलाते हैं। इसमें भी यही लिखेंगे कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियमानुसार अंगूठा, ठीक है, देखिए इसको बोलेंगे अंगूठा, और उससे सटी हुई दोनों अंगुलियां इस प्रकार से फैलाते हैं कि एक दूसरे क्या हो, परस्पर लंबवत हो। इसमें जो ये तर्जनी अंगुली होता है ये आपको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाता है, मध्यमा अंगुली धारा की दिशा को दिखाता है। तो अंगूठा जो होता है चालक की गति को चालक की गति को दिशा को दिखाता है। सिर्फ इसमें इतना ही याद रखना है। एक दो बार इस तरह हाथ फैला के आप, आप याद रखिएगा, आपको याद हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आपको देखिए आपको एग्जाम में लिखना कैसे आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसका पहले आप चित्र देख लीजिए। देखिए क्या करना है कि ये आपका अंगूठा है, ये तर्जनी अंगुली है, ये मध्यमा अंगुली है। इसको इस प्रकार से फैलाएंगे कि परस्पर कितने अंश पे हो, यहाँ भी नब्बे अंश का कोण बनना चाहिए, यहाँ भी नब्बे अंश का कोण बनना चाहिए, इस प्रकार से बना दीजिएगा, ठीक है। यदि इसमें तर्जनी अंगुली जो होता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाए, देखिए बी को हम कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाता है, और जो मध्यमा अंगुली होता है धारा की दिशा को दिखाता है। तो अंगूठा आपको किसको दिखाएगा, चालक के गति को दिशा को दिखाता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स आपको इसको बताते हैं, फिर आपको बताएंगे फ्लेमिंग के बाएं हाथ और दाएं हाथ के नियम में अंतर क्या है, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए दिया है कि इस नियम के अनुसार दाएं हाथ को इस प्रकार फैलाते हैं कि उसका अंगूठा एवं उससे सटी हुई दोनों अंगुलियां परस्पर एक दूसरे के लंबवत हो। यदि तर्जनी अंगुली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को तथा अंगूठा चालक की गति की दिशा को, ठीक है, जगह चालक की गति को दिशा को यम से दिखाते हैं, यानी कि मोशन होता है, और तर्जनी अंगुली चुंबकीय क्षेत्र का मतलब होता है बी, यानी चुंबकीय क्षेत्र को बी से दिखाते हैं, ठीक है। तो दिशा में हो तो मध्यमा अंगुली जो होता है किसको दिखाएगा आपको, धारा की दिशा को दिखाता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दाएँ हाथ और बाएँ हाथ में अंतर क्या है आपको बताते हैं। दोनों का यदि अंतर समझ जाएंगे तो आपको तो एक बार में याद हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये आपका क्या है, बायां हाथ है। अब यहाँ पे इसको जो दिखाते हैं एफ दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे बी को दिखाता है और ये किसको दिखाता है, आई को दिखाता है, ठीक है। अब देखिए इसमें और इसमें अंतर क्या है, तो सिर्फ यहाँ पे है ना अंगूठा वाला पे अंतर है। ये बी को दिखा रहा है तो ये भी बी को दिखाएगा, ये धारा को दिखा रहा है तो ये भी धारा को दिखाएगा, और ये बल को दिखा रहा है लेकिन ये चालक की गति को दिशा को दिखा रहा है, बस इतना ही अंतर है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें आपको ध्यान दीजिएगा, बस सिर्फ जो अंतर बताएं उसको आप जरूर याद रखिएगा कि अंतर इसमें और इसमें क्या है। तो अंतर सिर्फ अंगूठा जो होता है वहीं पर अंतर आपको देखिए, यहाँ पे ये बल को दिखा रहा है तो यह चालक की गति को दिशा को दिखा रहा है। यदि आप ये अंतर को समझ गए होंगे तो आपको ये फ्लेमिंग के बाएं और दाएं हाथ का नियम याद हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निकट दृष्टि दोष क्या है, इस दोष का क्या कारण है, इनका निवारण कैसे किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स जो निकट दृष्टि दोष होता है तो निकट दृष्टि दोष में आप कैसे याद रखेंगे। निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट, ठीक है, निकट की वस्तु हमें दिखाई देती है लेकिन जो दूर की वस्तु होती है वह हमें दिखाई नहीं देती है। तो देखिए इसमें सिर्फ इतना ही याद रखना है कि निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट की वस्तु हमें दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु हमें दिखाई नहीं देती है, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें इसका निवारण करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं, तो इसमें अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, इसको भी साथ में आप याद रखिएगा। निकट दृष्टि दोष में जब वस्तु कहाँ पे होता है तो इसमें प्रकाश किरण चलती है तो अनंत पे होता है, ठीक है, यानी दूर बिंदु इसमें कितना होता है, दूर बिंदु को देखा जाता है अनंत, यानी दूर बिंदु या ऑब्जेक्टिव पूछता है कि दूर बिंदु कितना होता है, निकट बिंदु कितना होता है, दूर बिंदु होता है अनंत, आप याद रखिएगा, ठीक है। देखिए निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है, जिसको दूर करने के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं और इसमें जो दूर बिंदु होता है अनंत होता है। चलिए आपको ये बताते हैं कि आप कॉपी में इसको कैसे लिखेंगे बोर्ड के एग्जाम में। देखिए फ्रेंड्स, निकट दृष्टि दोष में मनुष्य को निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, जिसे निकट दृष्टि दोष कहते हैं। देखिए फ्रेंड, निकट लिखा है यहाँ निकट की वस्तुएं दिखाई देगी लेकिन दूर की वस्तुएं दिखाई नहीं देगी, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है कि निकट दृष्टि दोष में नेत्र का दूर बिंदु अनंत होता है, इसी को याद रखना है आपको ना। देखिए निकट दृष्टि दोष में दूर बिंदु क्या होता है, ये बहुविकल्पीय प्रश्न में पूछता है। दूर बिंदु क्या होता है आपका अनंत होता है, अनंत पर न होकर पास होता है। देखिए फ्रेंड्स निकट दृष्टि दोष में नेत्र का दूर बिंदु अनंत पर न होकर कहाँ पे होता है, पास में होता है, ठीक है। अब देखिए आपको पूछता है प्रश्न में फ्रेंड्स, देखिए आप कंफ्यूजन मत कीजिए, प्रश्न पूछता है कि दूर बिंदु कितना होता है तो अनंत बताएंगे, और निकट बिंदु कितना होता है पच्चीस सेंटीमीटर होता है। ये बहुविकल्पीय प्रश्न है, लेकिन यहाँ पर करें निकट दृष्टि दोष से नेत्र का दूर बिंदु अनंत पे होना चाहिए, लेकिन अनंत पे न हो के वो कहाँ पे होता है, पास में होता है, यही तो इसका दोष है।
ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए इसको चित्र के माध्यम में निकट दृष्टि दोष को दिखाया गया है कि इसमें एक आ, क्या होता है कि एक मानव जो नेत्र होता है फ्रेंड्स, उसमें हमेशा कौन सा लेंस होता है? मानव नेत्र में उत्तल लेंस ही होता है। मानव जैसे आपका आँख है, आपकी आँख में कौन सा लेंस होगा? हमेशा उत्तल लेंस ही होता है, इसको याद रखिएगा। ये प्रश्न वैकल्पिक पूछता है कि आपके मानव नेत्र जो होता है उसमें कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है, तो उसमें आपका जो लेंस होता है उत्तल लेंस ही होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, अनंत से आने वाली प्रकाश किरणें आपका लेंस से मतलब उत्तल लेंस से होके जाएगी, प्रतिबिंब बनना चाहिए आपके रेटिना पर, लेकिन रेटिना पर न बन के आपको इस रेटिना से पहले बन जाती है, इसीलिए आपको निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु दिखाई देती है, लेकिन जब दूर की वस्तु होती है वो दिखाई नहीं देती है। ठीक है, बनना चाहिए प्रतिबिंब कहाँ पर? रेटिना पर, लेकिन उससे पहले ही यह प्रतिबिंब बन जाता है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, निकट दृष्टि दोष के निवा कारण क्या है, यानी किस कारण से ये दोष होते हैं। तो पहला ये है कि नेत्र लेंस की वक्रता क्या होता है, वक्रता बढ़ जाने से फोकस दूरी इसका क्या हो जाता है, कम, यानी नेत्र लेंस की वक्रता जो होता है बढ़ता है, जिससे हमारे फोकस दूरी कम हो जाते हैं, इसके कारण क्या होता है, निकट दृष्टि दोष होता है। फिर आपका होता है कि नेत्र लेंस व रेटिना के बीच की दूरी का बढ़ जाना, यानी नेत्र लेंस होता है और रेटिना के बीच की दूरी जब बढ़ जाता है तो वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बन जाता है, रेटिना से पहले ही बन जाता है। तो ये इसके क्या थे, मुख्य कारण थे। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका निवारण कैसे करेंगे। इसका निवारण करने के लिए आपको अवतल लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा। जब हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं तो इससे चलने वाली जो समांतर में किरणें चलती है तो ये अवतल लेंस से होके जाती है और मानव का जो नेत्र होता है उत्तल लेंस से जब ये होके जाती है तो कहाँ पे रेटिना प्रतिबिंब बनता है। जैसे ही हमको लगेगा कि ये अनंत से प्रकाश किरण चल रही है, लेकिन हमको महसूस होता है कि यफ बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, इसीलिए आपको क्या पे बनता है, रेटिना पर इसका प्रतिबिंब बन जाता है, जिसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, आप उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, इसको याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, जो आपको बताएं वही यहाँ पे लिखे हैं कि निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। ठीक है, अनंत से चलने वाली किरणें अवतल लेंस से अपवर्तन के बाद नेत्र के दूर बिंदु यफ से आती हुई प्रतीत होती है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे प्रकाश किरण क्या होती है कि अनंत से आती है और यहाँ से क्या होता है कि अवतल लेंस से अपवर्तन होके जाता है, लेकिन हमें महसूस कहाँ से होता है, प्रतीत कहाँ से होता है कि यफ बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, जो कि यहाँ पे लिखा है यफ बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, जिससे यह किरण नेत्र द्वारा अपवर्तित होकर रेटिना पर इसका प्रतिबिंब बन जाता है, जिससे नेत्र को वस्तु स्पष्ट दिखाई देने लगता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको आप जरूर याद रखिएगा, जितना बताएं आप फ्रेंड्स इसको जरूर आप याद रखिएगा। ये बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखे होंगे ये प्रश्न कई बार आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आपका निकट दृष्टि दोष। अब चलिए फ्रेंड्स आपको बताते हैं कि दूर दृष्टि दोष क्या है और कैसे उसको याद रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगला है आपका कि दूर दृष्टि दोष क्या है, इस दोष का निवारण किस प्रकार किया जाता है, किरण आरेख द्वारा स्पष्ट कीजिए। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स इसमें भी उसी प्रकार याद करना, सिर्फ उसका उल्टा। यहाँ पे देखिए दूर है ना, तो इसका मतलब हुआ कि इसमें दूर की वस्तुएँ दिखाई देगी आपको, लेकिन जब निकट की वस्तु होगा वो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। यानी दूरदृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तुएँ हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तुएँ स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। इस दोष को दूर करने के लिए हम उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स? उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। आप इसको याद रखिएगा, बहुविकल्पी में पूछता रहता है। ठीक है, और फ्रेंड्स देखिए इसमें क्या होता है कि दूरदृष्टि दोष में प्रतिबिंब आपका रेटिना पे बनना चाहिए, रेटिना बनना चाहिए, रेटिना पे ना बन के इसके रेटिना के पीछे बनता है। रेटिना कहाँ पे बनता है फ्रेंड्स? पीछे बनता है। ठीक है, यही दोष इसमें होता है। ठीक है, इसमें जो होता है निकट बिंदु जो होता है कितना सेंटीमीटर पे होता है? 25 सेंटीमीटर। देखिए इसमें दो पॉइंट जरूर याद रखिएगा, निकट बिंदु और अनंत बिंदु। निकट बिंदु पूछेगा तो 25 सेंटीमीटर बहुविकल्पीय में आंसर होगा इसका, ये बहुविकल्पीय पूछेगा जरूर फ्रेंड्स। निकट कहेगा तो निकट के लिए 25 सेंटीमीटर और दूर कहेगा तो दूर के लिए आप अनंत लिखिएगा, क्या होगा? अनंत होता है। ठीक है, दूरी कितना होता है? अनंत होता है। देखिए निकट के लिए 25 और दूर के लिए अनंत बिंदु होता है, मतलब इतना सेंटीमीटर होता है, इसको याद रखिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स जो आपको बताएँ वही यहाँ पे है, चलिए पढ़ के एक बार सुना देते हैं, आप कॉपी पे इसी प्रकार से लिखिएगा। देखिए दूरदृष्टि दोष में मनुष्य को दूर की वस्तुएँ स्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन निकट की वस्तुएँ स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, जिसे निकट दृष्टि, जिसे दूरदृष्टि दोष कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए यहाँ पे दूरदृष्टि दोष में वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पे बनना चाहिए? रेटिना पर, लेकिन रेटिना पर ना बन के वो कहाँ पे बनता है? उसके पीछे बनता है। जो आपको बताए हैं प्रतिबिंब आपका बनना चाहिए रेटिना पर, लेकिन रेटिना पर ना बन के रेटिना के पीछे इसका प्रतिबिंब बनता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसका चित्र है, यह मानव नेत्र है। मानव में कौन सा नेत्र प्रयोग करते हैं? उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। इसमें वस्तु क्या होता है? 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है या निकट रखा जाता है। तो निकट रखा जाता है तो निकट की वस्तुएँ तो हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है। ठीक है, देखिए इससे जब प्रकाश की किरणें चलती है तो अपवर्तित होकर जब नेत्र से, मानव नेत्र से अपवर्तित होता है तो इसका प्रतिबिंब रेटिना बनना चाहिए, लेकिन रेटिना पर न बनकर रेटिना के पीछे कहाँ पे बन जाता है? पी बिंदु पर बनता है। ठीक है, रेटिना के पीछे ये प्रतिबिंब बनता है, यही इसका क्या है? दोष है। ठीक है, और वस्तु कहाँ पे रखा जाता है? निकट निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर पे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दूरदृष्टि दोष के क्या कारण है, किसके कारण ये प्रतिबिंब पीछे बनता है? नेत्र लेंस की जो वक्रता कम हो जाता है, जिससे फोकस दूरी क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। ठीक है, दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि वक्रता कम हो जाता है और फोकस दूरी बढ़ जाता है। लेकिन जब आपको निकट दृष्टि दोष बता रहे थे, निकट दृष्टि दोष में था कि वक्रता बढ़ जाता है, यहाँ पे बढ़ जाता है, लेकिन फोकस दूरी क्या हो जाता है? कम हो जाता है। यह निकट दृष्टि दोष में बताया है। यहाँ दूरदृष्टि दोष है, दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि वक्रता कम होता है, फोकस दूरी बढ़ जाता है, जिससे प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना के पीछे बनने लगता है।
अगला है कि नेत्र की मांसपेशियों के क्षीण हो जाने से नेत्र गोलक के व्यास का कम हो जाता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका निवारण आप किस प्रकार से करेंगे, तो देखिए निवारण करने के लिए आपको उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसमें किसका प्रयोग किया जाता है, उत्तल लेंस, ठीक है। दूरदृष्टि दोष को दूर करना है तो उसमें किसका प्रयोग करेंगे आप, उत्तल लेंस का। इसमें क्या होता है कि निकट स्थिर वस्तु है, ठीक है, यहाँ उत्तल लेंस का प्रयोग करेंगे। यहाँ पे मानव का नेत्र जो होता है उत्तल लेंस ही होता है। और इसका जब देखिए यहाँ से निकट स्थित वस्तु से जब प्रकाश किरणें चलती है तो चलने के बाद जब ये उत्तल लेंस से अपवर्तित होता है तो हमें महसूस होता है या प्रतीत होता है कि ये ओ बिंदु से आती हुई प्रतीत, मतलब ये ए बिंदु से आती हुई प्रतीत होता है, ठीक है। ये कहाँ से प्रतीत होगा, ये देखिए फ्रेंड्स आपको बता दें फिर से कि जैसे ओ बिंदु पर वस्तु रखी गई है, ओ बिंदु से ये चलता है तो उत्तल लेंस से अपवर्तित होता है, अपवर्तित होता है, लेकिन हमें ऐसा महसूस होता है कहाँ से आती हुई प्रतीत होता है, ए बिंदु से आती हुई प्रतीत होता है। और लेंस से अपवर्तित होने के बाद आपका प्रतिबिंब कहाँ पर बन जाता है, रेटिना पर बनता है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका चित्र आप जरूर एक दो बार बना लीजिएगा। देखिए इसका निवारण जो आपको बताया है वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करेंगे, उत्तल लेंस का। 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी वस्तु से चलने वाली किरणें उत्तल लेंस से अपवर्तन के बाद नेत्र के निकट बिंदु ए से आती हुई प्रतीत होती है। ये किरणें नेत्र से अपवर्तित होकर रेटिना पर प्रतिबिंब बनाती है, जिससे नेत्र को वस्तु स्पष्ट दिखाई देने लगती है। देखिए फ्रेंड्स जो बताएं वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है कि वस्तु को 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है, यहाँ से जब प्रकाश किरणें चलती है तो उत्तल लेंस से अपवर्तित होने के बाद मानव नेत्र पर जाकर टकराती है। तो जैसे यहाँ पे हमें महसूस होता है कि यह जो प्रकाश की किरणें ए बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, ठीक है। और जब ये मानव नेत्र से अपवर्तित होती है तो इसका प्रतिबिंब कहाँ पे जाके बन जाता है, आपका रेटिना पे बनता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपके कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट सवाल थे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो जितने भी पॉइंट बताएं फ्रेंड्स, इन पॉइंटों को आप जरूर याद रखिएगा और प्रश्न को जरूर याद रखिएगा। जैसे बताएं यदि आप एक दो बार प्रैक्टिस कर लेते हैं तो ये प्रश्न आपको इसी वीडियो में याद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स कुछ समय के बाद आपका नेक्स्ट वीडियो आपका अपलोड कर दिया जाएगा, उस वीडियो को भी आप ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आप आसानी से बोर्ड के एग्जाम में सत्तर में सत्तर नंबर प्राप्त कर सकें।